नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Gaadi Start की एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों, जैसे कि हम सभी को पता है कि यार बहुत ही जल्दी इंडिया के अंदर Yamaha R3 लॉन्च होने वाली है और इंडिया के अंदर Yamaha R3 का जो सबसे बड़ा राइवल है वो है Kawasaki Ninja 300। और आज की वीडियो में हम ये जानने वाले हैं कि क्या ये Kawasaki Ninja 300 Yamaha R3 को टक्कर दे पाएगी या नहीं। और आज की इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि in terms of performance, top speed, mileage के हिसाब से कौन सी बाइक आगे निकलती है। तो दोस्तों, वीडियो काफी ज्यादा मजेदार होने वाली है और अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए दोस्तों, बिना आपका समय गवाए वीडियो करते हैं जल्दी से शुरू। तो इस वीडियो में सबसे पहले हम कंपेयर करते हैं इन दोनों ही बाइक्स की लुक्स को और जानते हैं कि दोनों में से कौन सी बाइक की लुक सबसे ज्यादा मस्त है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं Yamaha R3 के बारे में। तो यहाँ पर हमें फ्रंट से इस बाइक की लुक कुछ ऐसी देखने को मिल जाती है। यहाँ पर फ्रंट में दी गई है एलईडी हेडलाइट। और बात की जाए बाइक की साइड प्रोफाइल के बारे में तो कुछ इस तरह की हमें इस बाइक की साइड प्रोफाइल देखने को मिलती है। और वहीं अगर बात करें बाइक की रेयर लुक के बारे में तो कुछ इस तरह की इस बाइक की हमें रेयर लुक देखने को मिलती है। यहाँ पर रेयर में दी गई है एलईडी टेल लाइट। और यहाँ पर जो Yamaha R3 है वो इंडियन मार्केट में दो कलर्स में आने वाली है, एक तो ब्लू और एक मैट ब्लैक। और यहाँ पर दोनों कलर में जो बाइक का लुक है वो काफी बढ़िया है। और वहीं अगर बात करते हैं ninja 300 के बारे में तो यहाँ पर फ्रंट से हमें इस बाइक का लुक कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है। यहाँ पर फ्रंट में दी गई है हेलोजन बल्ब हेडलाइट। और यहाँ पर बात की जाए बाइक की साइड प्रोफाइल के बारे में तो कुछ इस तरह की हमें इस बाइक की साइड प्रोफाइल देखने को मिलती है। बात करें बाइक की रेयर लुक के बारे में तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की इस बाइक की रेयर लुक देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको रेयर में दी गई है हेलोजन बल्ब टेल लाइट। और यहाँ पर जो ninja 300 है वो मार्केट में हमें तीन कलर्स में देखने को मिल जाती है। और गाइस आपको Yamaha R3 ज्यादा अच्छी लग रही है कि ninja 300, तो ये आपको मैं प्लीज comment करके बताना है। तो चलिए बात की जाए दोनों बाइक्स के प्राइसिंग के बारे में तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं Yamaha R3 के बारे में। तो जब इंडियन मार्केट से Yamaha R3 डिसकंटिन्यू हुई थी तो इस बाइक का एक्स प्राइस था तीन लाख साठ हजार रुपए। और अब एक बार फिर से यामाहा इंडिया इस बाइक को इंडिया के अंदर लॉन्च करा तो इस बाइक का जो एक्स प्राइस है वो तीन लाख नब्बे हजार रुपए के आसपास हो सकता है। वहीं अगर बात की जाए Kawasaki Ninja 300 के बारे में तो इस बाइक का भी एक्स प्राइस है थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड रुपीज। और यहाँ पर लुक्स की अगर बात करें तो मेरे को Yamaha R3 के लुक्स थोड़ी सी ज्यादा अच्छी लगी, बट यहाँ पर प्राइस ज्यादा होने की वजह से यार मैं चूज करता हूँ ninja 300 को, क्योंकि ninja 300 पचास हजार रुपए के आसपास सस्ती है अगर इसको कंपेयर किया जाए Yamaha R3 से। बात करें दोनों ही बाइक्स की परफॉर्मेंस, माइलेज और टॉप स्पीड के बारे में कि कौन सी बाइक आगे निकल जाती है, तो पहले बात की जाए Yamaha R3 के बारे में तो यहाँ पर आपको Yamaha R3 में देखने को मिल जाता है 321 CC parallel twin cylinder liquid cooled engine और आपको इस इंजन से 42 PS की मैक्सिमम पावर देखने को मिल जाती है और 28.8 न्यूटन मीटर का आपको उस बाइक से मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिलता है। इसके अलावा बात करें Kawasaki Ninja 300 के बारे में तो यहाँ पर इस बाइक में दिया गया है टू CC parallel twin cylinder liquid cooled engine और ये जो इंजन है वो 39 पीएस के आसपास की पावर प्रोड्यूस करता है और यहाँ पर आपको उस बाइक से 26 एनएम का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिलता है। और यहाँ पर बात करें कि कौन सी बाइक की टॉप स्पीड सबसे ज्यादा है, तो यहाँ पर Yamaha R3 की जो टॉप स्पीड है वो 190 किलोमीटर पर आवर से लेकर 200 किलोमीटर पर आवर तक चली जाती है। और वहीं अगर बात की जाए Kawasaki Ninja 300 की, तो यहाँ पर इस बाइक की जो टॉप स्पीड है वो मैक्सिमम 180 किलोमीटर पर आवर तक जाती है। बाकी in terms of performance, engine refinement, Yamaha R3 काफी आगे निकल जाती है Kawasaki Ninja 300 से। और यहाँ पर आपको इन दोनों बाइक्स में 6 स्पीड गियर बॉक्स मिलता है और दोनों ही बाइक 20 से लेके 25 किलोमीटर पर लीटर के आसपास की जो माइलेज है वो आपको आसानी से प्रोवाइड करा देती है। बट यहाँ पर Yamaha R3 में एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है और वो ये है कि यार Yamaha R3 में सिर्फ हमें 14 लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है। और वहीं अगर इसको कंपेयर करें Kawasaki Ninja 300 से, तो यहाँ पर आपको Kawasaki Ninja 300 में 17 लीटर का फ्यूल टैंक कंपनी दे रही है, जो कि यार काफी अच्छी चीज है इस बाइक के लिए। तो चलिए बात करें दोनों बाइक से सस्पेंशन सेटअप के बारे में, तो यहाँ पर आपको Yamaha R3 में देखने को मिल जाता है यूएसडी फॉक्स सस्पेंशन और आपको उस बाइक के रियर में देखने को मिल जाते हैं मोनोशॉक सस्पेंशन। वहीं गाइस अगर बात करें Kawasaki Ninja 300 के बारे में, तो इस बाइक में आपको फ्रंट में देखने को मिलते हैं टेलीस्कोपिक फॉक्स सस्पेंशन और आपको रियर में देखने को मिल जाते हैं 5 वे एडजस्टेबल मोनोशॉक सस्पेंशन। और यहाँ पर Yamaha R3 में KYB के सस्पेंशन सेटअप यूज किया गया है, जिनकी क्वालिटी काफी अच्छी है और इनकी वजह से जो आपका राइडिंग एक्सपीरियंस है वो काफी अच्छा हो जाता है। और इसके अलावा Yamaha R3 का जो हैंडल बार है ना वो थोड़ा सा राइज किया गया है ताकि जो आपका राइडिंग पोस्चर है वो काफी अग्रेसिव ना हो और आप काफी आरामदायक राइड को एंजॉय कर सकें। बात करें Kawasaki Ninja 300 के राइडिंग पोस्चर के बारे में, तो भाई Kawasaki Ninja 300 का भी राइडिंग पोस्चर काफी अच्छा है, बट Yamaha R3 की तरह इतना अच्छा नहीं है। तो चलिए बात की जाए दोनों ही बाइक्स के ब्रेक सेटअप के बारे में, तो यहाँ पर आपको Yamaha R3 के फ्रंट में देखने को मिल जाती है 298 mm की फ्रंट में डिस्क ब्रेक और आपको उस बाइक के रेयर में 220 mm की रेयर में डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाती है। बात करें Kawasaki Ninja 300 के बारे में, तो इस बाइक के आपको फ्रंट में देखने को मिल जाती है 290 mm की डिस्क ब्रेक और यहाँ पर रेयर में आपको 220 mm की डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाती है। बाकी यहाँ पर आपको Kawasaki Ninja 300 में पेटल टाइप डिस्क ब्रेक आपको ऑफर की गई है। और बात की जाए दोनों ही बाइक्स में से कौन सी बाइक का ब्रेक सेटअप अच्छा है, तो ऑलमोस्ट दोनों ही बाइक्स जो ब्रेकिंग है वो सेम ही है। इसके अलावा बात की जाए टायर साइज के बारे में, तो दोनों ही बाइक्स में सेम टायर ऑफर किया गया है। यहाँ पर आपको फ्रंट में मिलता है 110 mm सेक्शन का टायर और आपको इन दोनों बाइक्स के रेयर में 140 mm सेक्शन का टायर यहाँ पर देखने को मिल जाता है और आपको फ्रंट और रेयर में 17 इंचेस का व्हील यहाँ पर ऑफर किए गए हैं। इसके अलावा अगर कंपेयर करें दोनों ही बाइक्स के डायमेंशन को, तो कुछ इस तरह के हमें इन दोनों ही बाइक्स के डायमेंशन देखने को मिल जाते हैं। बात करें कंसोल की, तो यहाँ पर आपको Kawasaki Ninja 300 में कुछ इस तरह का कंसोल देखने को मिल जाता है और ये कंसोल यार काफी ज्यादा आउटडेटेड हो चुकी है और काफी समय से कावासाकी कंपनी इस कंसोल को अपनी Yamaha R3 में दे रही है। और मुझे ये लगता है कि यार साल 2023 में यार कावासाकी को इस कंसोल को थोड़ा सा अपडेट करना चाहिए।
और वहीं अगर बात की जाए Yamaha R3 के बारे में तो भाई Yamaha R3 में यार आपको कुछ इस तरह का कंसोल मिल रहा है जो काफी एडवांस है और आप इस कंसोल को ब्लूटूथ के जरिए अपने फोन से भी कनेक्ट कर सकते हो। बाकी दोस्तों आपको दोनों में से कौन सा कंसोल बढ़िया लग रहा है ना, तो भाई ये आपको मैं प्लीज comment करके बताना है। और अगर बात की जाए दोनों ही बाइक्स के कॉमन फीचर के बारे में तो यहाँ पर आपको दोनों ही बाइक्स में ड्यूल चैनल एबीएस ऑफर किया गया है। इसके अलावा यहाँ पर Yamaha R3 में जो फीचर है वो काफी ज्यादा आपको देखने को मिलता है और यहाँ पर Kawasaki Ninja 300 में फीचर के नाम पे कंपनी ने बहुत कम काम किया है। बाकी I hope so कि इन फ्यूचर में Kawasaki इस बाइक को काफी ज्यादा फीचर लोडेड बाइक बना दी। बाकी दोस्तों ये था इन दोनों बाइक्स का एक शॉर्ट कंपैरिजन। तो दोस्तों आप इन दोनों में से कौन सी बाइक को चूज करने वाले हो साल 2023 में, तो ये आपको मैं प्लीज comment करके बताना है। तो चलिए दोस्तों आपसे एक बार फिर से मुलाकात हुई अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।